Hello and welcome to Sports Fact. देखिए, इंडिया वर्सेस साउथ अफ्रीका के दौरे के बाद अब इंडिया पूरी तरह से वेस्ट इंडीज के दौरे के लिए भी तैयार है। जैसे कि आपको पता है, Rohit sharma वापस से कप्तानी करते हुए दिखेंगे, वो पूरी तरीके से फिट है। और देखिए, उनकी कप्तानी में अब टीम ओडीआई, तीन ओडीआई मैचेस और तीन टी ट्वेंटी मैचेस खेलने वाली है। अब जो अपडेट आई है वो ये आई है कि टीम squad के कुछ प्लेयर्स अहमदाबाद के लिए रवाना हो चुके हैं, पहुंच चुके हैं अहमदाबाद। और देखिए, अहमदाबाद में ही अभी जो तीन ओडीआई मैचेस हैं वो खेली जानी है और जो बाकी तीन टी ट्वेंटी मैचेस हैं वो कोलकाता में आयोजन होगा। कोलकाता में इन मैचेस का आयोजन होगा। आपको बता देते हैं कि वो जो प्लेयर्स हैं जो अहमदाबाद पहुंच चुके हैं उनमें शिखर धवन, यूजी, Ravi Bishnoi और Suryakumar Yadav, मोहम्मद सिराज का नाम है। इन सारे प्लेयर्स ने अपने इंस्टाग्राम हैंडल पर पिक्चर शेयर करके ये बता दिया कि हम तो चले अहमदाबाद, पूरे तरीके से तैयार हैं। Ravi Bishnoi के लिए ये पहला अपॉर्चुनिटी है, इस वजह से वो काफी कॉन्फिडेंट नजर आ रहे हैं। वो बहुत, वो बहुत उम्मीद से जा रहे हैं कि Playing 11 में उनको मौका दिया जाए। देखिए, Playing 11 में शायद इस बार Ravi Bishnoi को मौका मिल सकता है। देखिए, आपको बता देते हैं, यूजी चहल ने अपने इंस्टाग्राम में शिखर धवन के साथ फोटो शेयर करते हुए लिखा कि मैं अपने रियल पार्टनर के साथ अहमदाबाद के लिए रवाना हो रहा हूं। वहीं मोहम्मद सिराज की बात कर ले, मोहम्मद सिराज ने एक फोटो डाला है अपने करंट फील्डिंग कोच जो है टी के दिलीप, उनके साथ पिक्चर शेयर किया है। और उसके साथ Suryakumar Yadav की बात करें तो Suryakumar Yadav ने Rohit sharma और rishabh pant के साथ फोटो डाला, जिसमें उन्होंने लिखा कि फ्लाइंग विद द बेस्ट, मतलब मैं बेस्ट खिलाड़ियों के साथ रवाना हो रहा हूं अहमदाबाद के लिए। देखिए, इन प्लेयर्स को अहमदाबाद के लिए रवाना हो, होना पड़ा है क्योंकि अभी उनको बायो बबल का पार्ट होना है ताकि वो 6 फरवरी से जो मैच शुरू होने वाली है उसका हिस्सा हो सके। बायो बबल में जाने के लिए उनको इतना जल्दी अहमदाबाद के लिए रवाना होना पड़ रहा है। देखिए, वहीं अगर Ravi Bishnoi की बात कर लें तो Ravi Bishnoi की सिस्टर पूजा बिश्नोई ने Ravi Bishnoi के साथ फोटो शेयर करते हुए लिखा है कि happy journey for team India champ Ravi Bishnoi. ये उन्होंने लिखा है अपने, अपने भाई के लिए। देखिए, Ravi Bishnoi के लिए ये पहला डेब्यू होगा। लेट्स सी कि उनको Playing 11 में मौका मिलता है या नहीं। इंटरेस्टिंग होगा देखना क्योंकि प्लेयर्स तो बायो बबल का हिस्सा होने के लिए रवाना हो चुके हैं अहमदाबाद के लिए। देखना होगा, देखिए ये बहुत इंटरेस्टिंग गेम होगा वेस्ट इंडीज के खिलाफ। लेट्स सी कि कैसे इंडिया ग्रिप्ड अप है। देखिए, ऐसे ही अपडेटेड फैक्ट्स के लिए आप हमारे साथ जुड़े रहेगा और प्लीज अगर वीडियोस पसंद आते हो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूले। बेल आइकन को याद से प्रेस कर ले ताकि नोटिफिकेशंस आप तक टाइम टू टाइम पहुंचती रहे।